हेलो एवरीवन, मैं प्रशांत सिंह आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूँ math mystery by Prashant Singh पर। तो कैसे हैं आप सभी? आई होप आप सब बढ़िया होंगे, स्वस्थ होंगे और सुरक्षित होंगे। तो हम लोग आज के सेशन में पढ़ने वाले हैं कि किसी भी नंबर का स्क्वायर विद इन ए सेकेंड कैसे फाइंड आउट कर सकते हैं, how to calculate square, ठीक है। किसी भी नंबर का स्क्वायर हम लोग कैसे फाइंड आउट कर सकते हैं। जैसे मान लीजिए 106, कोई नंबर मैंने ले लिया, जैसे मान लीजिए 106 ही ले लिया, ठीक है, तो इसका 36 और 112, तो इस नंबर का स्क्वायर जो है 11236 हो जाएगा। तो आप भी विद इन ए सेकंड निकाल सकते हो, किसी भी नंबर का स्क्वायर विद इन ए सेकंड निकाल सकते हो, किसी भी नंबर, जैसे 106 हो गया, 209 हो गया, 508 हो गया, 1090 हो गया, किसी भी नंबर का 1235 हो गया, 1600, मतलब किसी भी कोई भी नंबर का within a second square find out कर सकते हो, ठीक है। तो चलिए उसके लिए आप बने रहिए आप हमारे साथ और वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा, बहुत कुछ सीख के जाओगे, इतना बेहतरीन ट्रिक बताऊंगा और इतना अच्छा आपके अंदर मैं कॉन्सेप्ट को जनरेट कर दूंगा कि आप भी विद इन ए सेकंड जैसे मैंने लिखा वैसे आप भी कर सकते हो, बिल्कुल कर सकते हो विद इन ए सेकंड, ठीक है। किसी भी नंबर का आप स्क्वायर बहुत ही आसानी से, बहुत मजेदार ट्रिक बताऊंगा, ठीक है, बहुत बेहतरीन आपके अंदर मैं कॉन्सेप्ट को जनरेट कर दूंगा। चलिए आज के सेशन को, आज के सफर को बहुत खूबसूरती के साथ खूबसूरत बनाते हैं और आप हमारे साथ जरूर बनाइए, बने रहिए वीडियो को लास्ट तक, बहुत कुछ सीख के जाओगे, बहुत मजा आएगा, ठीक है। चलिए आज के सेशन को स्टार्ट करते हैं पूरे जोश के साथ, पूरे एनर्जी के साथ, कॉपी पेन लेकर तैयार हो जाए और नजरें कराए रहे हैं हमारे साथ बोर्ड पे, ठीक है। चलिए तो हाउ टू कैलकुलेट स्क्वायर, ठीक है, हम लोग सीखेंगे। तो सबसे पहला सीखेंगे बेस। बेस को अगर 100 लेंगे, बेस को मान लीजिए अगर मैं 100 लेता हूं, बेस को मैं क्या लेता हूं, 100 लेता हूं। अब मान लीजिए कि स्क्वायर निकालने, जैसे मैंने 106 का ही लिखा था, 106 का ही ले लेते हैं। 106 का अगर स्क्वायर फाइंड आउट करना है तो कैसे निकालेंगे, ठीक है, एकदम स्टेप वाइज बता रहे हैं, ठीक है। समझिए कुछ नहीं करना है, बहुत आसान सा चीज है। पहले एक लाइन को ड्रॉ कर देंगे, 106, ठीक है, मतलब 106, 100 से कितना अधिक है, तो 6 अधिक है। 106 100 से 6 अधिक है, तो उस जो हमारा 6 अधिक है तो 6 का क्या क्या कर देंगे यहाँ पे, स्क्वायर कर देंगे, ठीक है ना। अब समझिए 100 से 106 6 अधिक है ना, तो 106 में जो 6 अधिक है उस 6 को यहाँ पे ऐड कर देंगे, ठीक है। अब समझिएगा ध्यान से, वही लाइन को फिर ऐसे लिख देंगे, 6 का स्क्वायर 36 होता है और 106 में जब 6 ऐड करेंगे तो 112 हो जाएगा और इस दोनों को एक साथ लिख देंगे, यानी 112 और 36, यानी 106 का जो स्क्वायर होगा वो हमारा निकल के आ गया 11236। बिल्कुल मैंने एकदम स्टेप वाइज बताया, इतना मैं आपको सिखा रहा हूं इसलिए स्टेप वाइज बता रहा हूं। अब डायरेक्ट निकाल सकते हो, 106 का स्क्वायर है ना, तो 100 के नजदीक है तो बेस हमारा 100 हो गया, तो कितना 6 अधिक है ना 100 से, तो 6 का स्क्वायर 36 और 106 हमारा 100 से 6 अधिक है तो 106 में 6 ऐड कर देंगे तो 112, ठीक है। तो ये हमारा डायरेक्ट हो गया। तो एकदम स्टेप से पहले समझना है आप लोगों को, ठीक है। 106 का स्क्वायर है तो 100 से कितना अधिक है, मैंने जिसके नजदीक रहेगा उसी को बेस लेंगे, तो बेस हमारा 100 है, 100 के पास है ये, ठीक है। तो 106 100 से कितना अधिक है, तो 6 अधिक है, तो 6 का मैंने स्क्वायर करा।
अब 100 से 106 छह अधिक है ना तो 106 में 6 को ऐड कर देंगे। तो 6 का स्क्वायर है 36 हो गया, और 106 में जब 6 ऐड करेंगे तो 112 हो गया, और 11236 मतलब इन दोनों को एक साथ लिख दें, वही हमारा 106 का स्क्वायर हो गया। तो I hope आप लोगों को ये बातें समझ आई होंगी। आइए और भी हम लोग सीखते हैं। जैसे मान लीजिए कि 107 का अगर स्क्वायर निकालना है तो कैसे निकालेंगे, एक लाइन खींच देंगे। 100 से कितना अधिक है, बेस अभी 100 लेके चल रहा है, मतलब 100 के सब इर्द गिर्द नंबर, जैसे 108 हो गया, 1015, 115 हो गया, 121 हो गया, मतलब जो या 97 हो गया या 96 हो गया या 81, जो 100 के आसपास है उस नंबर के लिए हम लोग क्या लेंगे, 100 बेस को लेंगे। मैं सारा चीज को बताऊंगा, बस आप हमारे साथ बने रहें। धीरे धीरे इतना बेहतरीन, मतलब हर चीज को मैं क्लियर करते चल जाऊंगा। अब कुछ समय के बाद आप लोग इतना बेहतरीन, अपने आप में बेहतरीन हो जाओगे इस कंसेप्ट के साथ कि आप खुद से किसी भी नंबर का विद इन ए सेकेंड आप लोग निकाल पाओगे। ठीक है, समझिएगा। 107 का निकालना है अगर स्क्वायर, तो 100 से कितना अधिक है, 7 अधिक है ना, 107, तो 7 का स्क्वायर यानी 49 होता है। ठीक है, 7 का जो मैंने यहाँ पे करवाया सेम 107, 7 अधिक है 100 से, तो 7 का स्क्वायर 49 होता है। और 107 में फिर 7 ऐड कर देंगे, 107 में फिर क्या करेंगे, 7 को ऐड करेंगे, तो यहां से क्या आ जाएगा 114, 114 होगा, और ये 49 को एक साथ लिख देंगे, तो यानी 1149, 10 से 7 का स्क्वायर होगा 11449 हो जाएगा। तो I hope आप लोगों को इतने बातें समझ आई होंगी। ठीक है, चलिए अब हम लोग और भी देखते हैं। यहाँ पे मान लीजिए 119 का अगर स्क्वायर पूछा जाए तो क्या होगा, विद इन ए सेकेंड कैसे निकालोगे समझो। तो 100 से कितना अधिक है 199, सॉरी 119, तो 19 अधिक है ना, तो 19 यानी तीन, 19 का स्क्वायर जब करेंगे तो 361 होगा। जैसे मैंने यहाँ पे करा 107, 100 से 7 अधिक है तो 7 का स्क्वायर मैंने 49 किया। वैसे ही यहाँ पे 100 से 119 कितना अधिक है, तो 19 अधिक है, तो 19 का स्क्वायर 361 होता है, तो यहाँ पे 2 ही डिजिट लिखना है, जैसे मैं यहाँ पे 2 डिजिट लिख रहा ना, तो 361 होता है तो 61 को लिख देंगे, लेकिन 19 का स्क्वायर 361 होता है ना, तो लास्ट का टू डिजिट सिक्स वन लिख दिए, जो 3 बचा उसको मैं यहाँ ऊपर में लिखूंगा। ठीक है, समझिएगा क्यों। अब 119 जो है 100 से कितना अधिक है, तो 19 अधिक है ना, तो समझिएगा। तो 119 में क्या कर देंगे, 19 को ऐड करेंगे। अब 119 में जब 19 ऐड करेंगे तो 138 होगा, और ये जो 61 है वैसे ही 61, ऊपर में जो ये 3 है 3, ठीक है। अब ये 3 को आगे में ऐड कर देंगे तो क्या हो जाएगा, 141 हो जाएगा, और ये 61 को एज it is इसके साथ लिख देंगे, यानी 119 का जो स्क्वायर होगा 14161 होगा। तो I hope आप लोगों को ये भी बातें समझ आई होंगी। समझिएगा फिर से, मान लीजिए अगर आपसे कहा जाए कि वन मान लीजिए जैसे कोई जैसे वन टू वन ले लेते हैं, ठीक है, इसका स्क्वायर क्या होगा समझिएगा। तो वन टू वन यानी 121 हंड्रेड से कितना अधिक है, तो 21 अधिक है, तो 21 का स्क्वायर करेंगे तो 441 होगा, यह लिख ही देता हूं, 21 का स्क्वायर करेंगे और 121 हमारा 100 से 21 अधिक है ना, तो 121 में उस 21 को क्या करेंगे, जोड़ देंगे, ठीक है, समझिए ध्यान से। तो 121 में जब जोड़ेंगे तो 142 हमारा हो जाएगा, 121 में 100 और 21 जोड़ेंगे और 21 का स्क्वायर 441 होता है ना, तो 41 लिख देंगे टू डिजिट और एक फोर जो है वो ऊपर में लिख देंगे, ठीक है। अब ये फोर आगे आ जाएगा, इसके साथ ऐड हो जाएगा, तो वन फोर सिक्स और ये फोर फोर वन को एक साथ लिख देंगे इसके साथ, तो one four one sorry one four six four one, एक सौ इक्कीस का स्क्वायर हो जाएगा। एक सौ इक्कीस का स्क्वायर क्या हो गया, one four six four one. तो आई होप आप लोगों को इतने बातें समझ आई होंगी, मतलब बेस हंड्रेड, ठीक है। और भी मैं अभी समझाता हूं, चलिए इस चीज को मैं इरेज करता हूं, समझिएगा ध्यान से। जैसे मान लीजिए 113 का स्क्वायर अगर निकालना है, ठीक है, तो 113 हमारा 100 से कितना अधिक है, तो 13 अधिक है, ठीक है। तो 13 का स्क्वायर 169 होता है ना, तो 69 लिख देंगे और 1 जो है वो ऊपर में लिख देंगे। देखिए आपको 1 से लेके 30 तक स्क्वायर तो बिल्कुल अच्छे से याद होना चाहिए, ठीक है, हर जगह यूज पड़ेगा, ठीक है ना। 1 से लेके 30 तक स्क्वायर याद होना ही होना चाहिए, याद सभी को याद ही होगा, लेकिन जिसको नहीं याद याद होना चाहिए 1 से लेके 30 तक का स्क्वायर और 1 से लेके 20 तक का क्यूब, ठीक है, याद होना चाहिए, ठीक है। तो तेरह का एक सौ तेरह हंड्रेड से कितना अधिक है, तो 13 अधिक है, तो 13 का स्क्वायर 169 होता है, तो 69 मैंने लिख दिया और 1 को लिख दिया ऊपर। अब एक सौ तेरह हंड्रेड से 13 अधिक है, तो 113 में क्या करेंगे, उस 13 को जोड़ देंगे, ठीक है, समझिएगा। तो 113 में जब 13 जोड़ेंगे तो 126 हो जाएगा और ये एक आगे आ जाएगा तो 127 हो जाएगा, और ये 69 को इसके साथ लिख देंगे तो हमारा निकल के आ गया 113 का स्क्वायर 12769। यानी ये लाइन के जो इस साइड लिखना है 2 डिजिट ही लिखना है, ओके। तो आप लोग इतने बातें समझ आई होंगी, समझिए। अब मान लीजिए अगर 97 का स्क्वायर पूछ दिया जाए तो क्या होगा, सॉरी इसके पहले हम लोग एक और सीख लेते हैं। जैसे मान लीजिए 103 का अगर स्क्वायर पूछा जाए तो क्या होगा, तो 103 हमारा 100 से कितना अधिक है, तो 3 अधिक है, तो 3 का स्क्वायर करेंगे तो 9 होगा, लेकिन हमें यहाँ पे 2 डिजिट में लिखना है तो आगे में क्या लगा देंगे, 0 लगा देंगे।
ठीक है। अब 103 हमारा 100 से कितना अधिक है, तो 3 अधिक है, तो 103 में 3 को ऐड कर देंगे तो 106 और ये जीरो नाइन इसके साथ आ जाएगा, यानी हमारा 10609 103 का स्क्वायर निकल के आ गया। तो आई होप आप लोग इतने बातें समझ आई होंगी। तो इस चीज को मैं इरेज करता हूं, इस चीज को। चलिए अब मान लीजिए कि आपसे पूछा जाए कि 96 का स्क्वायर क्या होगा, तो कैसे निकालोगे, समझिएगा। तो 100 से कितना कम है 96, तो 4 कम है। 100 से कितना कम है 96, तो 4 कम है। तो 4 का स्क्वायर क्या होता है, 16 होता है। तो यहाँ पे 4 का स्क्वायर करेंगे, ठीक है। अब 96 100 से कितना कम है, 4 कम है, तो 96 में भी क्या करेंगे, 4 को माइनस कर देंगे। तो 96 में जब 4 जाएगा तो 92 होगा, और ये 4 4 जा 16 होगा ना, इसका स्क्वायर, इसका स्क्वायर क्या है 16 होगा, तो इस 16 को इसके साथ लिख देंगे। तो 96 का जो स्क्वायर निकल के आ गया 9216 निकल के आ गया, ठीक है। अब समझिएगा, मान लीजिए अगर आपसे 98 का स्क्वायर पूछा जाता तो कैसे निकालते, 100 से कितना कम है, 2 कम है, तो 2 का स्क्वायर क्या होगा, 4 होगा, लेकिन यहाँ पे डबल डिजिट करना है हमें, तो जी आगे में 0 लगा देंगे। अब 98 100 से कितना कम है, तो 2 कम है, तो 98 में भी 2 कम कर देंगे, तो यहाँ पे क्या 96 हो जाएगा, और इसको एक साथ लिख देंगे तो 9604 98 का स्क्वायर निकल के आ जाएगा। तो आई होप आप लोगों को ये भी बातें समझ आई होंगी। चलिए मान लीजिए अगर आपसे पूछा जाए कि 81 का स्क्वायर क्या होगा, ठीक है ना, तो कैसे निकालोगे, 100 से कितना कम है 81, तो 19 कम है, 19 का स्क्वायर क्या होता है 361 होता है, तो 61 को लिख देंगे, 3 को ऊपर लिखेंगे, ठीक है। अब 100 से 81 कितना कम है, 19 कम है, तो 81 में से भी 19 को माइनस करेंगे तो 81 में से जब 19 जाएगा तो 2 और यहाँ पे 62 हो जाएगा, और ये ऊपर में जो 3 है 3 रहेगा और ये 6 हो जाएगा। तो यहाँ पे जब ऐड करेंगे तो 65 61 मतलब 65 61 81 का स्क्वायर निकल के आ जाएगा। तो आई होप आप लोग को इतने बातें समझ आई होंगी कि बेस 100 रहेगा तो मतलब कि जो 100 के आसपास का कोई भी नंबर अगर रहेगा तो हम लोग बेस 100 लेते हैं। आइए हम सब बेस पे बताएंगे किस नंबर को किस कैसे बेस लेंगे, हर चीज को क्लियर कर देंगे, बस आप बने रहिए वीडियो के अंत तक। हर चीज आप भी किसी भी नंबर का परफेक्ट, किसी भी नंबर का स्क्वायर बिल्कुल आसानी से आप भी निकल पाओगे, ठीक, निकाल पाओगे, ठीक है ना। चलिए मैं इस चीज को इरेज करता हूं, ठीक है।
तो आप देख सकते हो कितनी आसानी से आप लोगों ने ऐड निकाल पा रहे निकाल पा रहे होंगे, ठीक है। चलिए अब समझिएगा, बेस को मैं ले लेता हूं, अगर बेस अगर 50 होगा तो कैसे करेंगे, समझिएगा बेस को 50 लेंगे अब, ठीक है, होगा नहीं मतलब बेस को अगर मैं 50 लूंगा, समझिएगा कैसे। मान लीजिए अगर आपसे पूछा जाए कि 53 का स्क्वायर क्या होगा, ठीक है, या किसी में मान लीजिए 53 का ही स्क्वायर पूछ देंगे, 53 का स्क्वायर क्या होगा, तो समझिए कैसे निकलेगा। तो 53 हमारा 50 के नजदीक है ना, 53 है। देखिए अगर बेस 100 से भी बनाएंगे तो बन जाएगा, लेकिन बहुत कॉम्प्लिकेटेड हो जाएगा। मैं क्या करूंगा, 100 से कितना कम नंबर है फिर उसको स्क्वायर करूंगा तो बहुत कॉम्प्लिकेटेड। तो जिसके करीब रहेगा उसको बेस लेंगे, तो 53 हमारा 50 के करीब है ना, तो समझिएगा तो 50 से 53 कितना अधिक है, तो 3 अधिक है, तो यहां पे कर देंगे 3 का स्क्वायर, ओके। अब समझिए 53 हमारा 50 से अधिक कितना है, तो 3 अधिक है ना, तो 53 में भी 53 में भी क्या करेंगे, 3 को ऐड कर देंगे, ओके। अब समझिएगा ध्यान से, यहां पे एक चीज और होगा, जब मैं 100 बेस लिया था तो यहां पे किसी नंबर का मैं मल्टीप्लाई नहीं कर रहा था, ठीक है ना। जब मैं 100 बेस लिया था तो यहां पे किसी भी नंबर का मल्टीप्लाई नहीं कर रहा था, क्योंकि मैं उस टाइम मैं 100 बेस लिया था तो किसी का नंबर का मल्टीप्लाई नहीं, यानी 1 का मल्टीप्लाई हो रहा था। मान लीजिए किसी भी नंबर में किसी किसी मान लीजिए 20 हो गया तो 20 में किसी से मल्टीप्लाई कीजिए या ना कीजिए, या फिर 1 से मल्टीप्लाई कीजिए, बात बराबर है। तो वहां पे इसका मतलब 1 से मल्टीप्लाई हो रहा था 100 में, ठीक है ना, समझ गए ध्यान से। लेकिन यहाँ पे क्या 50 है, तो 50 को क्या हम लोग लिख सकते हैं, वन बटे टू इंटू हंड्रेड, ठीक है। तो जब बेस 100 था तो 1 से मल्टीप्लाई हो रहा था, ठीक है, किसी भी नंबर में 1 से मल्टीप्लाई कीजिए या ना कीजिए कोई बात बराबर है। तो 1 से मल्टीप्लाई हो रहा था, तो यहाँ पे 50 है तो हंड्रेड वन हंड्रेड का क्या वन बटे टू होगा ना, तो यहाँ पे वन इस नंबर में क्या करेंगे हम लोग, वन बटे टू से मल्टीप्लाई कर देंगे। क्या करेंगे, वन बटे टू से मल्टीप्लाई कर देंगे, ठीक है ना, क्योंकि बेस हमारा 50, यहाँ पे इसके लिए मैंने बेस 50 लिया तो 100 का वन बटे टू होता है 50, तो यहाँ पे इस नंबर में मैंने क्या किया, वन बटे टू से मल्टीप्लाई कर दिया, ठीक है। अब समझिएगा ध्यान से, तिरपन में जब तीन ऐड करेंगे तो होगा छप्पन, और दो से काटेंगे तो हमारा आ जाएगा 28, और यहाँ जब तीन का स्क्वायर करेंगे तो नाइन होगा, लेकिन हमें लिखना है डबल डिजिट में, तो आगे लगा देंगे जीरो, और यहां से तिरपन का जो स्क्वायर है निकल के आ जाएगा two eight zero nine. I hope आप लोगों को समझ आया होगा, ठीक है ना। चलिए और नेक्स्ट हम लोग करते हैं। मान लीजिए 56 का अगर स्क्वायर पूछ दिया जाए बाबू तो क्या होगा।
तो 50 से कितना अधिक है? 56 तो 6 अधिक है। और 6 का स्क्वायर क्या होता है? यहाँ पे लिखेंगे 36 और छप्पन हमारा 50 से कितना अधिक है? तो 6 अधिक है। तो 56 में भी क्या करेंगे? 6 को ऐड कर देंगे, ठीक है ना? और यहाँ पे वन बट्टे टू से मल्टीप्लाई, क्योंकि बेस मैंने 50 ले रखा है तो बेस जब भी 50 रहेगा तो वन बटे टू से मल्टीप्लाई, तो वन बटे टू से मल्टीप्लाई होगा। तो छप्पन में जब वन बटे टू इंटू छप्पन में जब छह ऐड करेंगे तो बासठ हो जाएगा, ठीक है? और ये थर्टी सिक्स, ठीक है? और जब यहाँ पे दो से काटेंगे तो इकतीस हो जाएगा, थर्टी वन, और ये छत्तीस को इसके साथ लिख देंगे तो three one three six fifty six का स्क्वायर निकल के आ गया। तो मैं उम्मीद कर रहा हूं आप लोगों को समझ आ रही होगी। चलिए अब मैं इधर करता हूं, ठीक है, इधर लिख देता हूं। मान लीजिए अगर आपसे पूछा जाए कि 47 का स्क्वायर क्या होगा, सॉरी 47 का स्क्वायर क्या होगा, तो कैसे एक लाइन, 47 का स्क्वायर यानी 50 से कितना कम है, 3 कम है, तो 3 का स्क्वायर 9 यानी 0 9 लिखेंगे डबल डिजिट में, ठीक है ना। अब 50 से कितना कम है, 47, 3 कम है, तो 47 में से भी हम लोग 3 को माइनस कर देंगे तो क्या हो जाएगा, 47 में से जब 3 माइनस करेंगे तो 44 हो जाएगा। और क्या करेंगे, वन बट्टे टू से मल्टीप्लाई करेंगे, 47 में से जब 3 माइनस करेंगे तो 44 आएगा। और क्या करेंगे, मल्टीप्लाई करेंगे, क्योंकि ये कम है इसलिए मैंने माइनस कर रहा है, ठीक है। तो 47 में से 3 माइनस करेंगे तो 44 और वन बटे टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो काटेंगे तो कितना 22 आ जाएगा। और ये जीरो नाइन के इसके साथ लिखेंगे तो बाईस जीरो नौ सैंतालीस का स्क्वायर निकल के आ जाएगा, ठीक है ना। चलिए और हम लोग देखते हैं नंबर को। मान लीजिए कि अगर मैं लिख दूं 61 का स्क्वायर क्या होगा, तो ये भी 50 के करीब है ना, तो बेस 50 ही लेंगे। समझिएगा 50 से कितना अधिक है, तो 11 अधिक है, तो 11 का स्क्वायर करेंगे तो कितना होगा, 1 2 1 होता है, तो 2 और 1 को लिख देंगे और एक 1 जो बचा उसको ऊपर में लिखेंगे, ठीक है ना। अब 50 से अधिक कितना है, 11 अधिक है, तो 61 में भी 11 ऐड कर देंगे, ठीक है, और वन बटे टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो जब 61 में 11 ऐड करेंगे तो होगा 72, और 72 को जब 2 से करें, वन बटे टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो 36 और ये हमारा 21, लेकिन ऊपर में ये 1 है ना तो ये आगे ट्रांसफर होगा तो 36 और वो आगे आएगा तो 37 और ये 2 1 इसके साथ हो जाएगा, यानी 3721 हमारा 61 का स्क्वायर निकल के आ जाएगा। तो I hope आप लोगों को ये भी बातें समझ आई होंगी। तो मैंने 100 बेस का करा दिया, मैंने बेस को कैसे 50 लेना है, जब 50 के इर्द गिर्द आसपास हो तो बेस को 50 लेंगे। हर चीज को मैं बता दूंगा, बस आप बने रहिए और अभी देखते रहिए, इतना अच्छा आपके अंदर मैं कंसेप्ट को जनरेट कर दूंगा बहुत बेहतरीन ट्रिक है, ठीक है ना। अब इससे बेहतर कहीं नहीं मिलेगा आपको, बहुत बेहतरीन ट्रिक मैं बता रहा हूं आप लोगों को। और कंसेप्ट के साथ मतलब आपके अंदर में इतना अच्छे से कंसेप्ट है कि आप किसी भी नंबर का स्क्वायर बहुत आसानी से निकाल सकते हो, ठीक है ना। चलिए, बहुत बेहतरीन ट्रिक है, इससे बेहतरीन ट्रिक आपको कहीं नहीं मिलेगा, ठीक है ना। तो चलिए 50 के स्क्वायर के आसपास भी मैंने लिया, आगे पीछे सब लिया। अब चलिए दूसरे <clears throat> नंबर की ओर चलते हैं। अब समझिएगा, अगर मैं बेस को, अगर मैं बेस को 200 लूं, बेस को क्या लूं 200, मतलब दो, 200 के आसपास का नंबर के लिए बेस क्या लेंगे 200 लेंगे, ठीक है। मतलब जिसके पास वो नंबर उसी को बेस लेंगे, क्योंकि आसानी होता है सॉल्व करने में, निकालने में बहुत आसानी होगा। समझिएगा, जैसे मान लीजिए आपसे पूछा जाए कि 204 का स्क्वायर क्या होगा, ठीक है ना। दो सौ, पहले 202 का ही लेते हैं। मान लीजिए 202 का स्क्वायर क्या होगा, तो 200 से कितना अधिक है 202, तो 2 अधिक है, तो यहां पे 2 का स्क्वायर कर देंगे, 2 अधिक है तो 2 का स्क्वायर। अब 202 200 से कितना अधिक है, तो 2 अधिक है, तो 202 में क्या करेंगे, 2 का एडिशन कर देंगे। लेकिन यहां पे अब किस चीज से मल्टीप्लाई होगा समझिएगा, 100 था तो 1 से हो रहा था, 50 हुआ तो 100 का आधा हो गया था तो 1/2 से मल्टीप्लाई हुआ था। तो क्या यहाँ पे 200 है तो 200 को 2 इंटू हंड्रेड लिख सकते हैं, 200 को क्या 2 इंटू हंड्रेड लिख सकते हैं। तो 100 था तो 1 से, यानी किसी से नहीं, यानी 1 से मल्टीप्लाई हो रहा था, तो 200 है तो 2 इंटू हंड्रेड लिख सकते हैं। तो यहाँ पे किस नंबर से मल्टीप्लाई होगा, ये जो एडिशन यहाँ पे जो दिख रहा है ना, इसमें 2 से मल्टीप्लाई होगा। इसमें क्या होगा, देखिए 100 का आधा 50 था तो हाफ से मल्टीप्लाई हो रहा था, अब 100 का डबल हो गया यानी 200, तो 2 इंटू हंड्रेड लिख सकते हैं। तो अब इसमें क्या होगा, 2 से मल्टीप्लाई होगा, समझिए ध्यान से। अब 202 में जब 2 का मल्टीप्लाई करेंगे, 202 प्लस 2 यानी 204 होगा ना, समझिएगा 2 इंटू दो सौ चार होगा, और ये 2 का स्क्वायर 4 होगा, तो सिंगल नहीं लिखेंगे डबल में लिखेंगे तो एक जीरो लगा देंगे। अब 204 में 2 का मल्टीपल कर, 2 से मल्टीप्लाई करेंगे तो 408 हो जाएगा, और ये जीरो और चार इसके साथ हो जाएगा, यानी 40804 202 का स्क्वायर निकल के आ जाएगा। तो I hope आप लोग ये भी बातें समझ आई होंगी बहुत बेहतरीन तरीके से, ठीक है ना। चलिए, अगर आपसे पूछा जाए कि टू, वन टू का स्क्वायर बताइए क्या होगा, ठीक है, 2 1 2 का स्क्वायर बताइए क्या होगा, समझिए ध्यान से। 200 से कितना अधिक है 212, तो 12 अधिक है ना, 200, 212, 200 से कितना अधिक है, 12 अधिक है, तो 12 का स्क्वायर करेंगे तो 144 होता है, तो 44 को लिख देंगे, वन को यहाँ लिखेंगे, ठीक है। अब 212 200 से कितना अधिक है, तो 12 अधिक है, तो 212 में क्या करेंगे, 212 में क्या करेंगे और 12 जोड़ देंगे तो 224 हो जाएगा। क्या मैं डायरेक्ट लिखता हूं, 224 हो जाएगा। लेकिन ये भी दो से मल्टी, यहाँ पे क्या दो से मल्टीप्लाई ना होगा, क्योंकि बेस मैंने 200 लिया, 200 के पास है 200 बेस लिया, तो 2 से मल्टीप्लाई होगा, जैसे मैंने यहाँ पे भी मल्टीप्लाई करा, 2 से मल्टीप्लाई होगा, समझिएगा। तो दो से जब मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या 448 हो जाएगा, ये 448 हो जाएगा, ऊपर में तो वन है ही, और ये 44 को ऐसे ही लिखेंगे। अब 448 में एक ये भी आ जाएगा तो क्या चार सौ उनचास हो जाएगा, और ये फोर फोर इसके साथ हो जाएगा, यानी four four nine four four, दो सौ बारह का स्क्वायर निकल के आ गया। तो आई होप आप लोग ये भी बातें समझ आई होंगी। अभी 200 बेस का ही कर रहे हैं, इस चीज को मैं इरेज करता हूं, समझिएगा। और एक सेकंड में इंक थोड़ा सा ले लूं। चलिए अब समझिएगा ध्यान से, मान लीजिए कि अगर 219 का स्क्वायर निकालना हो तो कैसे निकालेंगे, वही फंडा है, फिर सब अब वही फंडा है। 219 200 से कितना अधिक है, 19 अधिक है, तो 19 का स्क्वायर 361 होता है, तो 61 लिख देंगे, 3 को ऊपर लिखेंगे। अब 219, 219 हमारा 200 से कितना अधिक है, तो 19 अधिक है, तो 219 में और 19 को जोड़ देंगे, जो 19 अधिक है तो 219 में 19 को जोड़ देंगे तो 238 हो जाएगा, ठीक है। लेकिन दो से मल्टीप्लाई होगा ना, क्योंकि दो टू हंड्रेड बेस लिए हैं, दो से मल्टीप्लाई इसमें होगा तो क्या हो जाएगा, ये हमारा जब दो से मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारा क्या हो जाएगा, 476 हो जाएगा, और ये जो तीन ऊपर है रहेगा ही, ठीक है, ये जो, और ये सिक्स वन हो जाएगा। अब ये तीन आगे आ जाएगा तो फोर सेवन नाइन और ये सिक्स वन इसके साथ ऐड हो जाए, इसके साथ मतलब मर्ज हो जाएगा, तो फोर सेवन नाइन सिर्फ ये जो है ना इसके साथ मर्ज हो जाता है, मतलब एज इट इज सबको एक साथ लिख देते हैं। तो four seven nine six one दो सौ उन्नीस का स्क्वायर निकल के आ गया। तो आई होप आप लोग को ये भी बातें समझ आई होंगी। चलिए अगर मान लीजिए एक सौ संतानवे का स्क्वायर निकालना होगा तो क्या करेंगे, वही फंडा है सब में, 200 से कितना कम है तो तीन कम है, तो तीन का स्क्वायर करेंगे तो यहाँ पे क्या जीरो नाइन हो जाएगा, नाइन होगा यानी जीरो नाइन दो डिजिट में लिखेंगे। अब एक सौ संतानवे दो सौ से कितना कम है तो तीन कम है, तो एक सौ संतानवे में भी तीन जब कम कर देंगे तो एक सौ चौरानवे हो जाएगा, और ये भी क्या करेंगे टू से मल्टीप्लाई कर देंगे, तो दो से मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना हो जाएगा आठ और अड़तीस, ठीक है, और जीरो नाइन इसके साथ लिख देंगे तो यानी जीरो नाइन यानी एक सौ संतानवे का स्क्वायर है तो three eight eight zero nine हो जाएगा। तो आई होप आप लोगों को ये भी बातें समझ आई होंगी, ठीक है। ऐसे ही 181 का भी स्क्वायर निकाल सकते हैं, किसी का भी निकाल सकते हैं, जैसे मान लीजिए 181 का स्क्वायर निकालना है, ठीक है, तो 200 से कितना कम है, समझिएगा नीचे लिखता हूं, 200 से कितना कम है, 19 कम है, तो 19 का स्क्वायर कितना, तीन सौ इकसठ होता है तो 61 लिख देंगे, थ्री ऊपर लिख देंगे। और 181 200 से कितना कम है? तो 19 कम है तो वन एट, एक सेकेंड, वन एट वन में भी क्या करेंगे, 181 में भी क्या कर देंगे, 19 को कम करेंगे और यहाँ पे किससे मल्टीप्लाई करेंगे, 2 से मल्टीप्लाई भी करेंगे, जैसे मैं मल्टीप्लाई करते आ रहा हूं, ठीक है। तो 2 इंटू, जब इसमें से कितना, एक सेकंड थोड़ा और नीचे लिखता हूं, 2 इंटू वन एटी वन में से जब 19 जाएगा तो हमारा दो छः और एक, एक सौ बासठ ऊपर में तीन होगा और सिक्स, जब मल्टीप्लाई करेंगे टू टू या फोर, तो बत्तीस, ठीक है, ऊपर में थ्री होगा, सिक्सटी वन होगा, ये थ्री आगे आ जाएगा तो तीन सौ सत्ताईस और ये सिक्स वन इसके साथ हो जाएगा, यानी three two seven six one, one eighty one का स्क्वायर निकल के आ जाएगा, ठीक है। तो मैं इतना स्टेप कर रहा हूं, अगर आप, अ, फास्ट जब, अ, बहुत प्रैक्टिस कर लोगे ना तो डायरेक्ट इस चीज को लिख पाओगे, ठीक है। तो इसका 181 का भी स्क्वायर निकल के आ गया। तो किसी भी नंबर का आप स्क्वायर निकाल सकते हो विद इन अ सेकेंड, ठीक है ना। मैं इस चीज को इरेज करता हूं, अब समझिएगा ध्यान से। तो आप लोगों को 200 का भी स्क्वायर, 200 के भी आसपास के नंबर का स्क्वायर निकालने आ गया कि 200 बेस ले लेंगे, मतलब जिसके करीब होगा उसका बेस ले लेंगे, उसको बेस लेंगे। चलिए अब एक और भी बेस देख लेते हैं। जैसे मान लीजिए बेस को जब हम लोग 300 लेंगे, ठीक है, बेस हम लोग जब 300 लेंगे तो 300 को क्या लिख सकते हैं, 3 इंटू हंड्रेड लिख सकते हैं। तो इसमें क्या करेंगे, अब आप लोग को आइडिया हो गया होगा कि इसमें क्या करेंगे, 3 से मल्टीप्लाई करेंगे। समझिए कैसे, मान लीजिए निकालना होगा 309 का स्क्वायर, 309 का स्क्वायर अगर निकालना होगा तो 309 300 से कितना अधिक है, तो 9 अधिक है, तो 9 का स्क्वायर करेंगे तो 81 हो जाएगा। अब 309 में फिर 9 को जोड़ेंगे, क्योंकि 309 300 से कितना अधिक है, 9 अधिक है, तो 309 में भी 9 जोड़ देंगे तो 318 हो जाएगा। क्या हो जाएगा, 318। और यहाँ पे किससे मल्टीप्लाई करेंगे, 3 से मल्टीप्लाई कर देंगे तो थ्री हज़ार ट्वेंटी फोर टू थ्री तीन तीन नौ, ठीक है, तो 954 हो जाएगा और ये 81 इसके साथ हो जाएगा, तो 954 81 निकल के आ जाएगा, ठीक है। मान लीजिए अगर इसका बैक में अगर ले लें, जैसे मान लीजिए कि, अ, टू नाइन्टी, टू नाइन्टी मान लीजिए, तो, कोई भी ले लेते हैं, टू नाइन्टी सिक्स ही ले लीजिए, टू नाइन्टी सिक्स का अगर स्क्वायर निकालना है तो 300 बेस लेंगे क्योंकि 300 करीब है, तो 300 से कितना कम है, तो 4 कम है ना, तो 4 का स्क्वायर, सॉरी हाँ 4 कम है तो 4 का स्क्वायर 16 होगा। अब दो सौ छियानवे हमारा 300 से 4 कम है तो दो सौ छियानवे में भी 4 कम करेंगे तो दो सौ बानवे हो जाएगा। क्या दो सौ बानवे हो जाएगा, और 3 से मल्टीप्लाई यहाँ पे होगा क्योंकि बेस यहाँ पे 300 बेस लिया तो 3 इंटू हंड्रेड यानी 3 से मल्टीप्लाई होगा सम में या माइनस जो भी हमारा होगा। तो 3 से जब मल्टीप्लाई करेंगे तो 6 होगा, नाइन ट्वेंटी सेवन टू तीन छह सात आठ मतलब आठ सौ छिहत्तर, और ये 16 इसके साथ हो जाएगा यानी eight seven six one six दो सौ छियानवे का स्क्वायर हो जाएगा।
तो जिसके करीब हो उसको बेस ले लेंगे, जिसके करीब नंबर हो उसको बेस लेंगे। 300 करीब हो तो 300 बेस लेंगे 200 करीब हो 200 बेस लेंगे, जिसके करीब हो उसको बेस लेंगे और उसके अकॉर्डिंग सॉल्व करेंगे। सॉरी, उसके अकॉर्डिंग निकालेंगे, विद इन ए सेकेंड निकाल सकते हो आप, ठीक है। चलिए इस चीज को भी मैं इरेज करता हूं। अब समझिए, डायरेक्ट मैं बता रहा हूं, ठीक है ना, आप, आप, आप लोग खुद समझ पाओगे, समझिएगा। जैसे मान लो अगर नंबर दे रखा हो 402 का स्क्वायर निकालिए, क्या दे रखा हो, 402 का स्क्वायर निकालिए, ठीक है। तो इसमें 400 के करीब है तो 400 को बेस ले लेंगे, तो 400 को बेस लेंगे तो 4 का 4 से मल्टीप्लाई करेंगे। समझिए कैसे, अब थोड़ा सा फास्ट। 402 का स्क्वायर निकालना है ना, तो 400 से कितना अधिक है, 2 अधिक है, तो 0 4 लिख देंगे, ठीक है। अब 402 400 से 2 अधिक है तो 402 में भी 2 को जोड़ देंगे तो 404 हो जाएगा। और यहां पे किस नंबर से मल्टीप्लाई होगा, 400 बेस है तो 4 इंटू हंड्रेड, यानी मल्टीप्लाई किससे होगा, 4 से होगा। तो यहाँ पे क्या करेंगे, फोर फोर या सिक्सटीन, जीरो तो वन हो जाएगा, फोर फोर या सिक्सटीन, और ये जीरो चार को इसके साथ लिख देंगे, यानी 402 का स्क्वायर देख सकते हो आप निकल के आ गया, ठीक है। चलिए और दूसरा नंबर लेते हैं। जैसे मान लीजिए कि, जैसे मान लीजिए कोई नंबर ले लेते हैं, जैसे मान लीजिए अगर नंबर हो गया जैसे पांच सौ, पांच सौ और बड़ा नंबर लेते हैं, जैसे मान लीजिए 712 का स्क्वायर क्या होगा, ठीक है, 712 का स्क्वायर क्या होगा, समझिएगा ध्यान से। तो 712 यानी किसका लेना पड़ेगा, इसमें बेस 700 लेना पड़ेगा, तो समझिएगा ध्यान से। 712 700 से कितना अधिक है, 12 अधिक है, यानी 144, 12 का स्क्वायर 144 होता है, तो 44 को लिख देंगे, 1 को यहां लिखेंगे। 712 700 से कितना अधिक है, 12 अधिक है, तो 712 में भी 12 ऐड कर देंगे तो 724 हो जाएगा, 700 क्या 24 हो जाएगा, ठीक है। अब समझिएगा ध्यान से, 724 होगा, लेकिन यहाँ पे किससे मल्टीप्लाई होगा, 7 से मल्टीप्लाई होगा, ठीक है। तो सेवन ट्वेंटी एट टू चौदह पंद्रह सोलह और यहाँ पे सेवन फिफ्टीन फिफ्टी, तो फिफ्टी हो जाएगा। 50 इसमें जब इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो फाइव जीरो सिक्स एट और ये फोर्टी फोर इसके साथ हो जाएगा, तो five zero six eight four four निकल के आ गया, ठीक है। समझिएगा, किसी भी नंबर का आप निकाल सकते हो, समझिएगा ध्यान से। जैसे मान लीजिए अगर 915 का 900 कोई भी नंबर, जैसे मान लीजिए कि नौ सौ सतासी का अगर स्क्वायर निकालना, नौ सौ सतासी का स्क्वायर तो क्या होगा, तो नौ सौ सतासी के, एक सेकेंड और बड़ा नंबर लेते हैं, चलिए मान लीजिए इसको जैसे आठ सौ सतासी लेते हैं, ठीक है। आठ सौ सतासी का स्क्वायर निकालना हो क्या होगा, तो 900 से कितना कम है, ठीक है, 900 से कितना कम है, 13 कम है, तो 13 का स्क्वायर क्या होता है, 169 होता है, 169 होता है, तो 69 लिख देंगे, 1 ऊपर लिखेंगे। आठ सौ सतासी हमारा 900 से कितना कम है, तो 13 कम है, तो आठ सौ सतासी में भी क्या करेंगे, 13 को कम करेंगे, और यहाँ पे बेस क्या लेंगे, 900 लेंगे ना, बेस क्या लेंगे, बेस 900 लेंगे, तो 9 का मल्टीप्लाई होगा, ठीक है। अब समझिए ध्यान से, नाइन इंटू आठ सौ सतासी में जब तेरह जाएगा तो क्या हो जाएगा, चार सात और आठ हो जाएगा, आठ सात चार हो जाएगा। अब ये जो वन है ऊपर में वन रहेगा वैसे ही, ये सिक्सटी नाइन। अब नौ में मल्टीप्लाई करेंगे नाइन थर्टी सिक्स थ्री नौ सिक्सटी सिक्स और छः एंड सेवेंटी टू और छः सेवेंटी एट हो जाएगा, ठीक है। और ये वन और सिक्सटी नाइन, ये वन आगे आ जाएगा तो क्या होगा, सेवन एट सिक्स सेवन हो जाएगा और सिक्स नाइन इसके साथ हो जाएगा, यानी एट एट सेवन का स्क्वायर भी निकल के आ गया बहुत आसानी से। आई होप आप लोगों को ये बातें समझ आई होंगी। मैं इस चीज को भी इरेज करता हूं, अब सारा चीज समझ में आएगा, ठीक है ना। अब क्लियर हो चुका होगा बहुत हद तक। समझिए, अगर आपसे पूछा जाए कि वन वन जीरो फोर का स्क्वायर क्या होगा, ठीक है, वन वन जीरो फोर का, तो इसमें दिख रहा होगा आप लोगों को बेस क्या लेना होगा, ग्यारह लेना होगा बेस। तो एक सॉरी ग्यारह सौ चार हमारा ग्यारह सौ से कितना अधिक है, चार अधिक है, तो चार का स्क्वायर क्या होगा, सोलह हो जाएगा। ग्यारह सौ चार हमारा ग्यारह सौ से कितना अधिक है, चार अधिक है, तो ग्यारह सौ चार में भी चार ऐड कर देंगे तो ग्यारह सौ आठ हो जाएगा, ठीक है। इसमें बेस क्या लेंगे, ग्यारह को बेस लेंगे तो ग्यारह से मल्टीप्लाई हो जाएगा, ठीक है ना। समझिए ध्यान से, सोलह का तो सोलह होगा ही। अब तरीका होता है इसका इससे मल्टीप्लाई करने का तरीका क्या है कि ग्यारह को हम लिख सकते हैं दस माइनस सॉरी दस प्लस वन, ग्यारह को क्या लिख सकते हैं, दस प्लस वन लिख सकते हैं। तो ग्यारह सौ आठ को पहले दस में मल्टीप्लाई करेंगे तो one one zero eight zero हो जाएगा, प्लस ग्यारह को दस प्लस वन लिख सकते हैं, तो इसका दस में मल्टीप्लाई कर दिए और फिर इसका वन में मल्टीप्लाई करेंगे तो वन वन जीरो एट ही रहेगा। ऐड कर देंगे eight eight one two one और ये सिक्सटीन को इसके साथ लिख देंगे, यानी वन वन जीरो फोर का भी स्क्वायर निकल के आ गया one two one eight eight one six, ठीक है। और भी आगे नंबर लेते हैं, इस चीज को मैं इरेज करता हूं। सभी को आप बहुत आसानी से सॉल्व कर पाओगे। समझिए, जैसे मान लीजिए कि तेरह जीरो आठ का स्क्वायर अगर निकालना है तो क्या होगा, तो आठ का स्क्वायर तेरह जीरो आठ यानी इसमें बेस क्या लेना होगा, तेरह लेना होगा, सॉरी तेरह सौ बेस लेना होगा, ठीक है ना। अब समझ तेरह सौ बेस तो मल्टीप्लाई किससे होगा, तेरह से होगा ना, क्योंकि तेरह इंटू सौ करेंगे तो तेरह से मल्टीप्लाई होगा। तो तेरह सौ आठ है तो तेरह सौ से कितना अधिक है, तो आठ अधिक है, तो आठ का स्क्वायर क्या होता है, चौसठ होता है, ठीक है। अब तेरह सौ आठ में तेरह सौ आठ हमारा तेरह सौ से कितना अधिक है, तो आठ अधिक है, तो तेरह सौ आठ में भी आठ को ऐड कर देंगे तो तेरह सौ क्या हो जाएगा, सोलह हो जाएगा, ठीक है। लेकिन हमारे इसमें बेस क्या है, तेरह सौ हमारा बेस है, तो तेरह का इसमें मल्टीप्लाई होगा, तो थर्टीन से मल्टीप्लाई भी करेंगे तो इसका भी मल्टीप्लाई करने का तरीका क्या होगा, दस प्लस तीन लिखेंगे इस चीज को, दस प्लस तीन, तो तेरह सौ सोलह को जब दस में मल्टीप्लाई करेंगे तो तेरह वन सिक्स जीरो प्लस, और जब तीन में मल्टीप्लाई करेंगे तो सिक्स थ्री एटीन और थ्री वन थ्री फोर और तेरह तीन उनचालीस, मतलब थ्री नाइन फोर एट और ये सिक्स फोर जो है ऐसे होगा। इसको जब ऐड करेंगे तो एट और छः चार दस का जीरो, नौ एक दस का जीरो, तेरह तीन तीन छः एक सात और ये हो जाएगा, और इस सिक्सटी फोर को इसके साथ लिख देंगे तो one seven zero zero eight six four हो जाएगा, तेरह सौ आठ का स्क्वायर। देख सकते हो आप कितना आसानी से निकाल सकते हो। अरे ऐसे इसको आप स्क्वायर निकालो, उसका तेरह जीरो आठ का तेरह जीरो आठ इंटू तेरह जीरो आठ करोगे काफी लंबा समय लग जाएगा, ठीक है ना। आप देख सकते हो तो कैसे सेकंड्स में निकाल सकते हो आप, ठीक है ना। इस चीज को भी मैं रेज करता हूं।
समझिएगा ध्यान से। वैसे भी अगर 1400 कुछ का स्क्वायर पूछा तो वो भी आप निकाल सकते हो, एक भी और मैं बता दे रहा हूँ। जैसे मान लीजिए आपसे पूछा जाए कि चौदह जी, चौदह सौ छह का स्क्वायर क्या होगा, तो 1406 हमारे इसमें बेस क्या हो जाएगा, 1400 हो जाएगा, तो मल्टीप्लाई किससे करेंगे, 14 से करेंगे। 1406 हमारा 1400 कितना अधिक है, तो 6 अधिक है, तो 6 का स्क्वायर हमारा क्या होता है, 36 होता है। अब 1406 हमारा 1406 अधिक है तो 1406 में भी 6 ऐड कर देंगे तो 1412 हो जाएगा। यहाँ पे मल्टीप्लाई किससे हो जाएगा, 14 से मल्टीप्लाई, क्योंकि 1400 को 14 इंटू हंड्रेड लिख सकते हैं, तो मल्टीप्लाई इसमें किससे होगा, 14 से होगा। तो 14 को वही लिखेंगे, 10 प्लस फोर लिखेंगे, क्या 14 को 10 प्लस फोर, तो 1412 को पहले 10 में मल्टीप्लाई करेंगे तो 14120 हो जाएगा, प्लस फिर 1412 को 4 में मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या हो जाएगा, फोर टू एट फोर हो जाएगा, फोर सिक्सटीन फोर फोर फाइव, मतलब फाइव सिक्स फोर ये हो जाएगा, और थ्री सिक्स। अब मैंने इसको इसमें मल्टीप्लाई किया, इसमें बस इसको मैंने इसमें मल्टीप्लाई किया तो ये आया। अब ऐड कर देंगे एट और छह छह एक सात और पांच और नौ और एक ये, और थर्टी सिक्स इसके साथ लिख देंगे तो हमारा कितना आ गया, one nine seven six eight three six, चौदह सौ छह का स्क्वायर हो गया। तो अब कैसे किसी का भी आप कितना आसानी से आप निकाल सकते हो, आप लोग देख पा रहे होंगे, ठीक है। चलिए इस चीज को मैं इरेज करता हूं, समझिएगा ध्यान से। एक दो चीज और बचा, जैसे मान लीजिए आपसे पूछा जाए कि पांच सौ पांच सौ जिसे सॉरी हाँ जैसे मान लीजिए कि आपसे पूछा जाए पांच सौ बावन का स्क्वायर बताइए क्या होगा, ठीक है। तो पांच सौ बावन इसमें तो ना आप 500 को बेस ले सकते हो ना 600 को, क्योंकि लोगों तो लेने जाएगा, क्योंकि 500 को बेस लोगे तो बावन अधिक हो जाएगा, और अगर 600 बेस लोगे तो 48 कम हो जाएगा, तो फिर 48 का स्क्वायर याद नहीं होगा वगैरह, दिक्कत हो सकता है। तो इसको कैसे करेंगे समझिए, तो इसमें बेस ले लेंगे, इसमें बेस जो होगा हमारा, समझिएगा ध्यान से कैसे लेंगे, तो समझिए इसमें जो बेस लेंगे 550 को बेस ले लेंगे, समझिए 550 को लेंगे, ठीक है, क्योंकि 550 के नजदीक है ना, तो समझिएगा 550 को हम बेस ले लेंगे। तो एक बात को ध्यान से समझिएगा बहुत गौर से, तो 550 से कितना अधिक है, पांच सौ बावन, दो अधिक है, तो दो का स्क्वायर करेंगे, ठीक है। अब पांच सौ बावन पांच सौ से सॉरी पांच सौ बावन पांच सौ पचास से कितना अधिक है, दो अधिक है, तो पांच सौ बावन में भी दो को जोड़ देंगे, पांच सौ बावन में भी दो को जोड़ देंगे, ठीक है। अब लेकिन मल्टीप्लाई किस नंबर से करेंगे समझिएगा, जब हमारा बेस 500 था तो 5 से मल्टीप्लाई कर रहे थे, बेस हमारा 600 था तो 6 से मल्टीप्लाई कर रहे थे, तो जब 550 बेस होगा तो क्या आप खुद बताओगे 5.5 से मल्टीप्लाई नहीं होगा? जब 550 बेस है तो 5 पॉइंट, समझिएगा ध्यान से, 500 बेस था तो 5 से मल्टीप्लाई, 600 बेस तो 6 से मल्टीप्लाई, 700 बेस तो 7 से मल्टीप्लाई, तो 550 बेस है तो 5.5 से मल्टीप्लाई, यानी 5.5 को क्या लिख सकते हैं, 11, एक सेकेंड, क्या लिख सकते हैं, 11 बट्टे टू लिख सकते हैं जी, 11 बट्टे टू लिख सकते हैं, समझिए ध्यान से। अब पांच सौ बावन में जब दो ऐड करेंगे ग्यारह बट्टे टू, और पांच सौ बावन में जब दो ऐड करेंगे तो हमारा क्या पांच सौ चौवन हो जाएगा।
ठीक है? और दो का स्क्वायर चार यानी ज़ीरो चार लिखेंगे टू डिजिट में। अब दो से काट देंगे ये तो टू टू से और टू सेवन जा फोर्टीन और टू सेवन जा फोर्टीन हो जाएगा। अब 277 को जब 11 से मल्टीप्लाई करेंगे तो कैसे मल्टीप्लाई करेंगे? वही टेन प्लस वन करेंगे इलेवन को। तो टेन प्लस वन करेंगे तो 277 को जब 10 में मल्टीप्लाई करेंगे तो टू सेवन सेवन ज़ीरो होगा। ओके? प्लस अब 10 प्लस ग्यारह लिख सक 10 प्लस एक लिख सकते हैं ग्यारह को। तो 277 को जब एक से मल्टीप्लाई फिर करेंगे, इसको 10 प्लस एक लिखे तो पहले 10 से किए, फिर एक में करेंगे तो दो सेवन सेवन हो जाएगा। अब ज़ीरो चार ऐसे हो जाएगा। समझिए? तो सात और सात सात चौदह, सात दो नौ एक दस, दो एक तीन और ये ज़ीरो चार को इससे सात लिख देंगे। यानी अगर आप पांच सौ बावन का स्क्वायर पूछा जाए तो three zero four seven zero four, इसका पांच सौ बावन का स्क्वायर निकल के आ गया। तो पांच सौ बावन देखो तो ग्यारह बटे टू से मल्टीप्लाई किया, यानी फाइव पॉइंट फाइव, यानी ग्यारह बटे टू से मल्टीप्लाई किए। और भी देख लीजिए, इस चीज को इरेज करते हैं, सब चीज क्लियर हो जाएगा, कुछ नहीं बचेगा, ध्यान से बस समझते रहिए। अगर मान लीजिए दे रखा हो कि 600, मान लीजिए जैसे कोई भी नंबर, जैसे मान लीजिए छह सौ सैंतालीस अगर हो, इसका स्क्वायर बताइए क्या हो, छह सौ सैंतालीस का स्क्वायर। तो छह सौ सैंतालीस हमारा 600, इसमें भी बेस क्या लेंगे, 650 को लेंगे बेस, 650 को बेस लेंगे तो 650 से कितना कम है, तो तीन कम है, तो तीन का स्क्वायर नाइन होता है, तो जीरो नाइन लिखेंगे। अब छह सौ सैंतालीस हमारा 650 से कितना कम है, तीन कम है, तो छह सौ सैंतालीस में भी तीन कम करेंगे तो छह सौ सैंतालीस में जब तीन करेंगे तो छह सौ तैंतालीस हो जाएगा, सॉरी कितना तीन कम करेंगे ना तो छह सौ चौवालीस हो जाएगा, ठीक है। अब इसमें किससे मल्टीप्लाई करेंगे समझिए, जब बेस 600 था तो 600 6 से मल्टीप्लाई, बेस 700 था तो 7 से मल्टीप्लाई, तो जब बेस को मैंने 650 लिया, यहाँ पे बेस मैंने क्या लिया 600, जब 50 लिया तो क्या यहाँ पे जो मल्टीप्लाई हमारा होगा क्या 6.5 से नहीं होगा। जब मैंने बेस को 600 लिया तो 6 से मल्टीप्लाई, बेस 700 लिया तो 7 से मल्टीप्लाई, तो 650 बेस लिया तो 6.5 से मल्टीप्लाई, तो 6.5 को क्या मैं लिख सकता हूं तेरह बटे दो लिख सकते हैं, यानी तेरह बटे दो से मल्टीप्लाई करेंगे। अब दो से काटेंगे तो बत्तीस और दो यानी तीन सौ बाईस हुआ। तो तेरह को भी क्या करेंगे, इसका मल्टीप्लाई करने का तरीका क्या है शॉर्टकट, तेरह को दस प्लस तीन लिखेंगे तो तीन सौ बाईस को पहले दस में मल्टीप्लाई करेंगे तो थ्री टू टू जीरो होगा प्लस, तो टेन प्लस थ्री तो पहले दस में मल्टीप्लाई करेंगे फिर थ्री में मल्टीप्लाई करेंगे, तीन सौ बाईस को जब थ्री में मल्टीप्लाई करेंगे तो थ्री टू जा सिक्स, थ्री टू थ्री, थ्री थ्री जा नाइन, ठीक है, फिर जीरो नाइन ऐसे यहाँ पे समझिएगा, फिर इसको ऐड करेंगे तो छह और छह दो आठ, नौ दो ग्यारह एक तीन एक चार, और ये जीरो नाइन को इसके साथ लिख देंगे तो four one eight six zero nine छह सौ सैंतालीस का स्क्वायर निकल के आ गया।
तो आई होप आप लोग ये बातें समझ आएँगे। ऐसे ही अगर सात सौ, साढ़े सात सौ के कोई करीब ना होगा तो साढ़े सात सौ के कोई करीब नंबर होगा तो साढ़े सात सौ को बेस ले लेंगे, तो मल्टीप्लाई उस पंद्रह बटे दो कर देंगे उस टाइम, ठीक है, क्योंकि सेवन पॉइंट फाइव से मल्टीप्लाई होगा। तो किसी भी नंबर का आप स्क्वायर अब निकाल सकते हो। आई होप आप लोगों को समझ आया होगा। किसी भी नंबर का अब आप लोग खुद समझ पा रहे हो, जिसके करीब होगा उसको बेस लेंगे और उसके अकॉर्डिंग सॉल्व करेंगे। सॉल्व क्या मतलब उसके अकॉर्डिंग निकालेंगे और बिल्कुल आसानी से आप लोग निकाल सकते हो, ठीक है। ऐसे बेस किसी को लोगे निकालना सही आएगा, लेकिन आसान करने के लिए उसके करीब वाले नंबर को ही बेस लेते हैं। जैसे पांच सौ करीब है तो पांच सौ के नंबर लेंगे, चार सौ चालीस सॉरी चार सौ पचास के करीब है तो चार सौ पचास को बेस लेंगे, सौ के करीब है तो सौ को बेस लेंगे, पचास के करीब है तो पचास को बेस लेंगे। बेस लेना है। और जैसे जैसे मान लीजिए दो सौ, दो सौ बेस अगर लिए तो टू इंटू हंड्रेड होता है, यानी जो सम होगा टू से मल्टीप्लाई होगा। अगर हंड्रेड है तो वन से मल्टीप्लाई, यानी नहीं भी मल्टीप्लाई करेंगे तो चलेगा, तो क्योंकि किसी नंबर में वन से मल्टीप्लाई किए या नहीं किए कोई बात नहीं है। तो आई होप आप लोगों को ये सारी बातें समझ आई होंगी और मजा आया होगा, ठीक है। आज के सेशन में पूरे जोश के साथ, पूरे एनर्जी के साथ आप लोग बने होंगे। मैं उम्मीद करता हूं पूरे जोश के साथ आप वीडियो देख रहे होंगे और वीडियो को अंत तक देखे हैं तो मैं उम्मीद करता हूं और मैं वादा करता हूं आपसे, उम्मीद नहीं वादा करता हूं कि आपको सारा चीज समझ में आया होगा, कुछ भी नहीं छूटेगा। बहुत बेहतरीन तरीके से मैंने आप लोगों को बताया, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं आप लोग भी अपने नेक्स्ट सेशन के साथ, नेक्स्ट लेक्चर के साथ। और वीडियो पसंद आता है तो चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर कर दिया करें, ठीक है। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं आप लोग बीच अपने नेक्स्ट सेशन नेक्स्ट लेक्चर के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।